नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव आया हूं आपके साथ एक और नए वीडियो के साथ। और इस वीडियो में आज हम बताएंगे कि नोटराइज़ कैसे करना है या उसको हम ई स्टैम्प भी बोलते हैं। कई सारे कमेंट्स मैंने देखा और लाइक बहुत सारे मेरे को टेलीग्राम ग्रुप में मैसेजेस भी आए कि हम केस तो File कर रहे हैं Online बट वो Revert back हो जा रहा है, जिसमें कि वो पूछ रहे हैं कि Notarized Affidavit चाहिए या ई स्टैम्प Affidavit चाहिए। तो चलिए आज देखते हैं कि ये Notarized Affidavit होता क्या है, कैसे दिखता है, वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा और इसको कहाँ कराना है और कैसे कराना है और कितना तक आपको खर्च आएगा। तो अभी मैं स्क्रीन पे आपको एक सैंपल दिखा रहा हूँ। ये है आपका Affidavit विथ ई स्टैम्प, जिसे हम नोटराइज भी कहते हैं। तो दोस्तों ये बनाने के लिए आपको आपके नज़दीकी जो भी गवर्नमेंट ऑफिस है वहाँ पे जाना पड़ेगा, लाइक तहसीलदार ऑफिस या Court, जो भी गवर्नमेंट ऑफिस, उसके बाहर आपको ई स्टैम्प करके मिल जाएगा, नहीं तो नोटराइज करके एक शॉप जैसा रहता है मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके करा सकते हो। और ये स्टार्टिंग वैल्यू इसका दस रुपये से स्टार्ट होता है और hundred, five hundred, thousand like कोई वैल्यू ही नहीं है, ये like up to fifty thousand तक जाता है। बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जितना कम हो सके उतना कम का बनवाइए, maximum hundred rupees, starting ten. ऐसा कुछ कंज्यूमर फोरम से कोई भी गाइडलाइन नहीं है कि आपको इतने रुपए का ही बनवाना है, तो ये आपके ऊपर है कि आप दस, बीस, पचास, सौ कितने का बनवाना चाहते हैं बनवा सकते हो। तो चलिए दोस्तों अभी सैंपल देख लेते हैं कैसा होता है और इसमें क्या-क्या आते हैं। तो दोस्तों अभी जैसे आपकी स्क्रीन पे देख सकते हो, ये मैंने एक सैंपल ले रखा है जो है दिल्ली का। अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग टाइटल आ जाएगा, बट जो फॉर्मेट है वो सेम रहेगा, एज it is रहेगा। तो इसमें आपका डिटेल्स क्या-क्या आता है मैं बता देता हूँ। इसमें तो पहला आपका नाम आएगा, उसके बाद पार्टी का भी नाम आएगा। फॉर एग्जांपल मैंने फ्लिपकार्ट पे केस किया था तो फ्लिपकार्ट का जो कंप्लीट नेम है वो नेम आ जाएगा। और उसके अलावा ये document किस टाइप का है ये भी पूछते हैं, डिस्क्रिप्शन ऑफ the document. तो डिस्क्रिप्शन ऑफ the document में आप क्या कर सकते हो, इसको आर्टिकल, आर्टिकल फोर Affidavit करके डलवा देना। ध्यान रखना आर्टिकल फोर Affidavit, ये है document का डिस्क्रिप्शन। उसके बाद ये सब होने के बाद आप सैंपल में देख सकते हो कि नीचे Affidavit करके लिखा है और उसके नीचे पूरा डिटेल है। तो दोस्तों ये Affidavit में आपको फिर क्या टाइप करवाना है ये भी मैं बता देता हूँ। जैसे कि आपने ऑलरेडी document में देखा होगा, जो हम Affidavit नॉर्मल पेपर पे बना के File करते थे, उसमें जो भी है एज it is आप अपने हिसाब से जो भी आपने डाल रखा है वो वहाँ पे टाइप करवा दीजिएगा। और इस पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे स्टैम्प और सील भी है, तो स्टैम्प और सील ध्यान रखें कि जहाँ से भी आप बनवाते हो स्टैम्प और सील हो जाए। और इसको आप इस पर कोई भी आपका साइन वगैरह कुछ नहीं करना है, क्योंकि जो भी आपका ई स्टैम्प या Notary बनाता है वो खुद साइन करके देता है, तो इस पर आपकी साइन की ज़रूरत नहीं है और आप इसको अटैच करके आप File कर सकते हो। और आशा करता हूँ कि आपका जो भी केस है वो अप्रूव हो जाए, लाइक जो भी आप File करोगे Online वो अप्रूव हो जाएगा। तो दोस्तों पहले जब हमने वीडियो बनाया था उस टाइम तो इसकी ज़रूरत नहीं थी, बट आजकल बहुत सारे स्टेट में बहुत सारे केसेस Revert back हो रहे हैं इसी वजह से। तो ध्यान रखें Online फाइलिंग कराने से पहले आप ये बनवा लें और फिर अप्लाई करें Online. दोस्तों और भी कोई अगर इश्यूज़ रहता है या और भी कोई डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड कुछ भी अपडेट आएगा, मैं इन फ्यूचर आपको अपडेट करता रहूँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।